नमस्कार दोस्तों, StudyIQ में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर महिपाल सिंह राठौड़ और आज इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा एनवायरनमेंट से संबंधित एक टॉपिक। Golden Birdwing नाम की तितली को भारत की सबसे बड़ी तितली घोषित किया गया है ऑफिशियली। ये स्पीशीज कहाँ पाई जाती है, इससे पहले ये रिकॉर्ड किस स्पीशीज के नाम था, तितलियों की इन जनरल इंपॉर्टेंस क्या है एनवायरनमेंट के लिए, इस तरह के कई पॉइंट्स हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। याद रखिए, जब से इंडियन फॉरेस्ट सर्विसेज का prelims UPSC civil services prelims के साथ जोड़ा गया है, एनवायरनमेंट इकोलॉजी के सवाल थोड़े से बढ़ गए हैं, तो इन टॉपिक्स पर भी आपको ध्यान देना होगा। अगर आपने अभी तक StudyIQ चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना ना भूलें और बेल आइकन भी जरूर दबाएं ताकि आप StudyIQ की कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो और अपडेट मिस ना करें। अगर आप मुझसे सोशल मीडिया पर जुड़ना चाहते हैं तो मुझे इन आईडीज पर फॉलो कर सकते हैं और मेरे सभी पीडीएफ आपको इस टेलीग्राम चैनल पर उपलब्ध होंगे। तो ये है भारत की सबसे बड़ी तितली golden birdwing. नाम से ही समझ में आ रहा है आपको कि इसके चिड़िया की तरह पंख हैं, इसलिए birdwing और गोल्डन कलर है इसके अंदर, तो ये इसका नाम है, चरितार्थ करते हुए नाम को। और इसका साइंटिफिक नेम आपको याद होना चाहिए, ट्रॉइडस एकस। इस तितली के पंखों की चौड़ाई पाई गई है 194 मिलीमीटर, यानी कि लगभग 20 सेंटीमीटर, टू बी प्रिसाइज 19.4 सेंटीमीटर, और ये भारत की सबसे बड़ी तितली बन चुकी है ऑन रिकॉर्ड। ट्रॉइडस एकस स्पीशीज के इस butterfly को ऑब्जर्व किया गया butterfly रिसर्च सेंटर के साइंटिस्ट के द्वारा। ये सेंटर स्थित है उत्तराखंड के भीमताल में। यूके का मतलब यहाँ उत्तराखंड है, ना कि यूनाइटेड किंगडम। तो ये उसका फोटोग्राफ है जो रिलीज किया गया है इस सेंटर के द्वारा। एक इंटरेस्टिंग बात यह है कि इसी स्पीशीज का जो मेल है वो काफी छोटा होता है, ऑलमोस्ट आधी साइज का है। तो मेल का विंग स्पान 106 मिलीमीटर है और फीमेल का जो लार्जेस्ट विंग स्पान नापा गया है वो 194 मिलीमीटर है। तो ये वाला पर्टिकुलर स्पेसिमेन जो 194 मिलीमीटर वाला है, ये रिकॉर्ड किया गया है डीडी हाट नाम की एक जगह है उत्तराखंड में। बाय द वे भीमताल नैनीताल से थोड़ा सा आगे है, उसी के पास में है। तो ये डीडी हाट भी एक जगह है उत्तराखंड में, यहां से ये स्पेसिमेन पकड़ा गया और इसको अब रखा जा रहा है butterfly रिसर्च सेंटर में भीमताल में। अगर हम एनिमल क्लासिफिकेशन को देखें तो तितली, कीट, पतंग ये सभी इंसेक्टा क्लास के अंदर एक स्पेसिफिक ऑर्डर होता है, उसमें पाए जाते हैं, उसमें इन्हें क्लासिफाई किया गया है। इस ऑर्डर को कहते हैं लेपिडोप्टेरा और ये नाम खुद कैरोलस लीनियस ने रखा था, जिन्होंने साइंटिफिक एनिमल क्लासिफिकेशन की या प्लांट क्लासिफिकेशन की शुरुआत करी थी। तो लेपिडोप्टेरा कहा जाता है इस ऑर्डर को, और लेपिडोप्टेरा के अंदर जनरली बटरफ्लाइज और मॉथ हैं। और जो रिसर्चर्स या साइंटिस्ट बटरफ्लाइज और मॉथ्स की स्टडी करते हैं उन्हें कहते हैं लेपिडोप्टेरिस्ट। और लेपिडोप्टेरिस्ट सबसे पहले यही देखते हैं कि butterfly का विंग स्पान क्या है। जैसे कि इंसान को आप देखते हैं तो उसकी हाइट देखते हैं, हाइट नापते हैं, वैसे ही तितलियों में उनका विंग स्पान नापा जाता है। ट्रॉइडस एकस से पहले भारत की सबसे बड़ी तितली माना जाता था ट्रॉइडस मीनोस को। अब बस फर्क इतना है, आप याद रखिएगा कि ये मीनोस वाली जो स्पीशीज है ये मोस्टली वेस्टर्न घाट्स में पाई जाती है। तो गोवा से लेके केरल वाला जो एरिया है वेस्टर्न घाट्स का, वो इसका क्षेत्र है। जबकि जो अभी ट्रॉइडस एकस सबसे बड़ी तितली घोषित की गई है वो उत्तराखंड में, यानी कि जो नॉर्दर्न हिमालयज हैं वहां पर देखी जाती है, चाइना में भी पाई जाती है। तो कुल मिलाकर ये उत्तरी क्षेत्रों में है भारत के, और ये है दक्षिण क्षेत्र में वेस्टर्न घाट्स में।
ट्रॉइडस मिनोस को सदर्न birdwing के नाम से भी जाना जाता है। तो अभी जो golden birdwing है वो सबसे बड़ी स्पीशीज बन गई है। पहले कौन सी थी? southern birdwing. तो ये नाम भी पूछे जा सकते हैं exam में, तो आपको साइंटिफिक नाम भी याद होने चाहिए और कॉमन नेम भी याद होने चाहिए। वैसे ज्यादातर चांस यही है कि ये कॉमन वाला नाम पूछा जाएगा। तो southern birdwing का एक स्पेसिमेन 1932 में 190 मिलीमीटर यानी कि 19 सेंटीमीटर नापा गया था, और अभी वाला कितना है? थोड़ा सा बड़ा है, 194 मिलीमीटर है golden birdwing का। तो ये ऑब्जर्वेशन किया गया था एक रिटायर्ड ब्रिटिश मिलिट्री ऑफिसर के द्वारा, brigadier William Harry Evans. William Harry Evans को यह श्रेय जाता है कि इन्होंने पूरे भारतीय उपमहाद्वीप में जगह जगह घूमकर तितलियों पर शोध किया, रिसर्च किया, किताब लिखी, कई सारे ऑब्जर्वेशंस किए, कई स्पीशीज को भी डिस्कवर किया, और इनके द्वारा लिखी गई जो किताब है वो आज भी भारतीय उपमहाद्वीप में सारे देश, बर्मा, उस समय का जो बर्मा था, आज का बांग्लादेश, पाकिस्तान, भारत, इन चारों देशों के अंदर तितलियों पर अगर कोई स्टैंडर्ड टेक्स्ट बुक या स्टैंडर्ड वर्क माना जाता है तो वो इनकी किताब है। लेकिन इन्होंने 1932 में जो वेस्टर्न घाट से ये डिस्कवरी करी थी, इसमें एक समस्या है। इन्होंने जो स्पेसिमेन नापा था 190 मिलीमीटर का, ये इन्होंने कह दिया कि मैंने देखा, उसको नापा, और अब वो स्पेसिमेन कहाँ है किसी को नहीं पता। होता यह है कि अगर आप इस तरह का कोई स्पेसिमेन देखते हैं तो आपको रिकॉर्ड के लिए या प्रूफ के लिए उसको रखना होता है, तो इसका कोई रिकॉर्ड नहीं है, यानी कि ये स्पेसिमेन अब अगर उन्होंने रखा था, उसे प्रिजर्व किया था मरने के बाद, तो फिर वो कहाँ है हमें मालूम नहीं है। तो कुल मिलाकर जो इनके नोट्स में या इनकी किताब में बात कही गई है उसी के बेसिस पर हम आज दिन तक southern birdwing को सबसे बड़ी तितली भारत में माना करते थे। लेकिन जो अभी का ऑब्जर्वेशन है भीमताल में, वो कोई भी वेरीफाई कर सकता है, वो स्पेसिमेन अभी मौजूद है। अब लगे हाथ ये भी देख लेते हैं कि दुनिया की सबसे बड़ी तितली कौन सी है। तो ये श्रेय जाता है क्वीन अलेक्जेंड्रास birdwing नाम की एक स्पीशीज को, जिसका विंग स्पान 250 मिलीमीटर देखा गया है, यानी कि 25 सेंटीमीटर। ये क्वीन अलेक्जेंड्रास birdwing का एक प्रिजर्व्ड स्पेसिमेन है, यानी कि ये मृत तितली है, उसको प्रिजर्व किया गया है कुछ केमिकल्स के साथ, और ये है बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री म्यूजियम में। जीवित ये कुछ इस प्रकार से नजर आती है। ये स्पीशीज पाई जाती है पापुआ न्यू गिनी नाम के देश में। तो ऑस्ट्रेलिया से उत्तरी ओर स्थित है पापुआ न्यू गिनी, और यहाँ पर क्वीन अलेक्जेंड्रास birdwing को हम देख सकते हैं। वैसे आपको एक जानकारी दे दूं कि दुनिया में जो सारे महाद्वीप हैं सभी पर butterflies देखी जाती हैं सिवाय एंटार्क्टिका के। केवल एक एंटार्क्टिका ऐसा महाद्वीप है जहां पर तितलियां नहीं देखी जाती, बाकी सभी तरह के टेरिटरी में या फिर एरिया में तितलियां दिख जाती है। तो चाहे वो ट्रॉपिकल फॉरेस्ट हो या फिर पहाड़ी जंगल हो, सभी जगह आप इन्हें देख सकते हैं। अगर आप सिविल सेवा परीक्षा की तैयारी में एनवायरमेंट इकोलॉजी को अच्छे से पढ़ना चाहते हैं तो आप StudyIQ स्मार्ट कोर्स की मदद से ये काम कर सकते हैं। ये स्मार्ट कोर्स आपको अवेलेबल होगा StudyIQ ऐप पर, तो डाउनलोड कीजिए इस ऐप को गूगल प्ले स्टोर से, और हमारे सभी कोर्सेज पर ईएमआई ऑप्शन भी अवेलेबल है।
भारत के कई शहरों में butterfly पार्क एस्टैब्लिश किए गए हैं। यहाँ पर आप एज ए टूरिस्ट जाकर इन तितलियों को ऑब्जर्व कर सकते हैं। लगभग नेचुरल हैबिटेट में बड़े बड़े एरियाज इनमें कवर किए गए हैं। हालांकि इन सिटी वाले butterfly पार्क्स के अलावा कुछ butterfly पार्क्स नेशनल पार्क्स में भी एस्टैब्लिश किए गए हैं। तो जो सिटीज में है वो है मेनली बेंगलुरु, श्रीरंगम, पुणे, चंडीगढ़, थाने और गोवा वाले butterfly पार्क्स। सिक्किम और अन्य कई राज्यों में ओपन नेचुरल butterfly पार्क्स भी स्थित हैं। अब आपके लिए यहां पर एक सवाल है, आपको मुझे बताना है कि वो कौन सा नेशनल पार्क है जहां पर भारत का पहला butterfly पार्क स्थापित किया गया था। कमेंट में जरूर बताइएगा अगर आपको इसकी जानकारी है। अब तितलियों की इंपॉर्टेंस क्या होती है, तो सबसे पहली नेचुरल इंपॉर्टेंस है इनकी पॉलिनेशन। ये कई प्लांट स्पीशीज को पॉलिनेट करने में मदद करते हैं, लेकिन एनवायरमेंट कंजर्वेशन की नजर से अगर हम देखें तो तितलियों की इंपॉर्टेंस ये होती है कि ये इंडिकेटर स्पीशीज का काम करती हैं। इंडिकेटर का मतलब है कि ये हमें बताती हैं कि ओवरऑल इकोसिस्टम किस दिशा में जा रहा है, और अगर एनवायरमेंट में चेंजेस आ रहे हैं तो सबसे पहले तितली की स्पीशीज वहां से कम होना शुरू हो जाती हैं, और अगर तितली की स्पीशीज बढ़ रही हैं, उनकी संख्या बढ़ रही है, तो इसका मतलब है कि वहां पर एनवायरमेंट सही दिशा में आगे बढ़ रहा है। तो कुल मिलाकर क्वालिटी क्या है एनवायरमेंट की और किस दिशा में बदलाव हो रहे हैं, ये हमें बटरफ्लाइज को स्टडी करके मालूम चल जाता है। तितलियों से जुड़ा एक और लेटेस्ट Current Affairs है। पिछले महीने ही दो नई स्पीशीज भारत में डिस्कवर करी गई हैं। टू बी स्पेसिफिक अरुणाचल प्रदेश के चांगलांग डिस्ट्रिक्ट में ये डिस्कवरी हुई है। स्ट्राइप्ड हेयर स्ट्रीक और एल्यूसिव प्रिंस नाम की दो स्पीशीज भारत की तितलियों की लिस्ट में अब ऐड हो गई हैं। तो इनको जोड़कर भारत में अब 1327, 1327 प्रजातियां तितलियों की डिस्कवर करी जा चुकी हैं। तो आप चांगलांग डिस्ट्रिक्ट याद रखिएगा। क्या आप मुझे एक नेशनल पार्क का नाम बता सकते हैं जो इस डिस्ट्रिक्ट के पास में स्थित है? अगर आपने नेशनल पार्क्स पढ़ा है तो आपको ये बात मालूम होगी। तो ये था आज का lecture. Thank you very much for watching this. Have a great day.